एक गाओ में एक कोकिला नाम की ओरद अपने बेटे एहम और बहू गोपि के साथ रहती थी लेकिन उसे गोपि बिल्गुल भी पसंद नहीं थी क्योंकि उसे गोपी का पसंद थी एहम के लिए वो हमेशा उसे डाठती रहती थी और बहुत काम लगाती थी दिन बर काम लगा कर भी उसका मन नहीं बहरा तो उसने सोच जो ब्रीज से दखका देकर मार दूंगे इसा सोचकर वो उसे ब्रीज पर लेकर गई लिकिन उप गल्टी से पानी में खुदी बिर गई गोपी डर कर भाग गई इतने में पानी से छुदेल बन कर बाहर आई और फिर उसे शाम घर के सारी काम खतम कर गोपी सोही रही थी कि अचानक से उसके आप खुली और उसने देखा कि माजी गोपी दो माजी बूद